हेलो फ्रेंड्स, Bhai behan mummy vlogs में सभी का स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ अच्छे हेल्थ में होगे और परिवार का ख्याल भी रखते होंगे। तो ध्रुव की मम्मी का अगर बस चले ना फैमिली, वो गुनगुन के पापा का जो फ्लैट है वो फ्लैट अपने आप ही नाम अपना कर ले, किसी की ज़रूरत भी ना उनको पड़े। इतनी बेताबी, इतनी बेताबी कि सिर्फ गुनगुन के फ्लैट को गुनगुन के नाम, ध्रुव के नाम कर दो, दामाद पे भरोसा करो, दामाद पे भरोसा नहीं तो अपनी बेटी में कम से कम भरोसा करो। इतने सारे डायलॉग्स आप मार रहे हो और इतने प्यार से आप गुनगुन के पापा से बात कर रहे हो। ये फ्लैट अगर आपके नाम हो जाता है तो उसके बाद क्या इतनी ही प्यार से बैठा के आप बात करोगे? कभी नहीं करोगे। आप सिर्फ ताना मार के बात करोगे या तो आप कुछ ना कुछ ऐसी अगड़म बगड़म बातें करोगे कि अगले को मन में चोट लगे। आप ऐसे ढंग से बात करने वाली औरत हो, आप कभी भी अच्छे से बात करने वालों में से नहीं हो। आपको जिससे मतलब निकलता है आप उसी से अच्छे से बात करते हो, इतना तो आपको मैंने देखा है। तो यहाँ पे तो आप यहाँ इतना ब्रेन वॉश कर रहे हो आप गुनगुन के पापा का। पर गुनगुन के पापा से तो एक चीज़ मैं बोलना चाहूँगी, अंकल जी घर वो आपका है, आपकी बेटी के नाम आपने किया था, फिर लेके समर की माँ के नाम आपने कर दिया। अब अगर आपको अपने नाम में रखना है तो अपने नाम में ही रखना, ना गुनगुन के नाम में रखना, ना गुनगुन के पति ध्रुव के नाम में रखना। क्योंकि ध्रुव के नाम में रखने का मतलब ये है कि उसकी माँ हमेशा एक ही चीज़ बोलेगी कि ये मेरे बेटे का घर है, मेरे बेटे का घर है। ये नहीं सोचेगी कि ये घर उसके बेटे के ससुर जी ने दिया है, ये चीज़ नहीं बोलेगी। ऐसे बिहेव करेगी जिसका बेटा अपने कमाई से खरीद के वो घर वहाँ पे खड़ा किया है। इसीलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि वो घर अपने नाम में ही रखना। आपने ये जो बात कही ना, बहुत अच्छी बात कही कि जब तक मैं ज़िंदा हूँ तब तक तो किसी को कुछ मिलेगा नहीं, मेरे मरने के बाद ही जो मिलेगा मिलेगा। ये बात में ही एकदम अ-, अड़ल रहना और एकदम पूरा उसी में खड़े उतरना, क्योंकि ये जो है ना ध्रुव की मम्मी, ये बहुत चालू औरत है। जितनी समर की मम्मी चालू है इतनी ध्रुव की मम्मी भी चालू है। राधिका की मम्मी का क्या है, राधिका की मम्मी सिर्फ आइडियाज़ निकालती है, आइडियाज़ निकाल के मेरी बेटी का घर नहीं बसाया तो मैं समर को बर्बाद कर दूंगी, समर को मैं रास्ते में ले आऊँगी, रोड में ले आऊँगी, बस उनका यही एक ही लक्ष्य रह गया है। मगर ध्रुव की माँ और समर की माँ का क्या है, फ्लैट चाहिए, दूसरे का प्रॉपर्टी चाहिए, किसी भी तरह दूसरे के प्रॉपर्टी को हथिया लो। इन दोनों माताओं को सिर्फ यही चीज़ आता है और इसी के चक्कर में ये लोग ये सब कांड करती रहती हैं। कभी पंडित से जादू करवाना, तो कभी ये करवाना, कभी तकिया से मुंह प्रेस करके मारना, यही आदत है खासकर ध्रुव की मम्मी का। तो इसीलिए मैं गुनगुन के पापा को रिक्वेस्ट करूंगी कि अपने फ्लैट को अगर लेना है समर की माँ से तो अपने नाम में रखना, अपनी बेटी के नाम में हरगिज़ मत देना, क्योंकि बेटी के नाम में देने का मतलब है ध्रुव की माँ बहुत ज़्यादा उसको टॉर्चर करने वाली है और वो किसी न किसी हाल में अपना फ्लैट ध्रुव की माँ को दे देगी। इसीलिए ध्रुव और ध्रुव, ध्रुव को और गुनगुन को वो फ्लैट एकदम नाम नहीं करना। और दूसरी बात है, आपने ये जो बात कही ना कि राधिका का घर बस जाए समर के साथ, तब इनको क्या था कि इनको बोलना चाहिए था हाँ मैं भी यही चाहती हूँ कि इनका भी घर बस जाए, जैसे मेरी बहू बेटे का घर बसा है। पर ये नहीं चाहती कि राधिका और समर का घर बस जाए, इनको सिर्फ अपने बेटे से ही मतलब है। यहाँ ये क्या बोली, समर ग-, अपना घर खुद ही नहीं बसा रहा है। हाँ, समर अपना घर खुद ही नहीं बसा रहा है, मगर अगला कोशिश अगर करेगा तो क्या चला जाएगा। कोशिश में तो दुनिया कायम है, कोशिश तो कर ही सकती है, पर नहीं, इनको कोशिश भी नहीं करनी है।
पर यह है, अब गुनगुन के पापा ने फ्रेंड्स आइडिया लगाया है कि अगर समर राधिका के संग घर बसा लेता है तो ऑटोमेटिकली वो घर वो छोड़ेगा और वो घर गुनगुन को मिल जाएगा। अब देखते हैं ये स्कीम कितना काम करता है। मतलब हर एक माता पिता सब स्कीम लगाने में है, अपने अपने तरीके से वो स्कीम ही लगा रहे हैं। अब देखते हैं किसका आइडियाज़ कितना काम करता है और हम बैठ के मज़े लेते हैं। तो इसका vlog अच्छा लगा प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, जो चैनल में नहीं प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।